चलिए आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको एक हेकट ये लोंग हेर हैं हमारे पास वारे इनको एकदम शोट करने वाले हैं तो मैंने तीन चार कैमरा लगाएं ताकि आपको हर एक एंगल से अच्छे से दिखाई दे सकें ये फाइनल लुक है अगर आपको डर लगता है कि लंबे बालों को कैसे काटा जाएगा और छोटे बालों में कैसे इसको काटना है तो आज मेरे साथ जुडे रही है आप पिल्कुल जो आपकी टेंशन है डर है वो खतम हो जाएगा काफी दिनों बाद वीडियो लेके आया हूँ तो बने रहीएगा हर एक पार्ट जो है वो देखने वाला है जाद लंबी वीडियो नहीं ये 10-12 मिनट की है तो प्लीज इस वीडियो को प्रोपर पूरी तरह एंड तक देखिएगा मैं सेक्शनिंग कर रहा हूँ पहले मैंने सेंटर पार्टेशन किया है और फिर उसके बाद मैंने येर टू येर सेक्शन किया है तो मैंने लेफ साइड निकाला अभी राइट साइड निकाल रहा हूँ मैं बालों को गुमा के टाई कर दूँगा ताकि मुझे haircut करते वक्त ये बाल बीच में आए तो अभी back में मैं एक half of the year section ले रहा हूँ एक horizontal section ले रहा हूँ बाकी सारे बालों को उपर बांदूंगा देखिए ध्यान से ये बांदने का meaning यही होता है कि आप जब cutting करो तो उपर वाले बाल आपको तंग ना करें तो मैंने box कह रही है लिया जितने छोटे आपको काटने काटो डरो मत कभी भी बाल क्योंकि client आपका वो actual haircut लेने के लिए ही आया है जो उसको चाहिए अगर आप डर के काटोगे तो वो proper look नहीं आ पाएगा जो हम उसको देने वाले हैं तो मैंने एक straight length create किया है यहाँ पे ध्यान से देखिएगा एक straight line बना लिया है अभी इससे और भी छोटे होंगे बिद मैं starting आपको दिखा रहा हूँ कि ऐसे करना है ओके तो ध्यान से देखते जाएगा मैंने एक proper straight line बना लिया है अभी फिर से box का area ले रहा हूँ कॉम करूँगा अभी कॉम करूँगा vertically देखिए ध्यान से मैं कैसे पकड़ रहा हूँ दो finger से and then उसको cut कर रहा हूँ 90 degree पे this is called 90 degree ऑके मैं बालों को 90 degree पे पकड़ काट रहा हूँ अभी other side के बाल मैंने कॉम की उसी तरीके से फिर से again same thing मैंने side बाले बाल भी काट लिये left side के hair अभी right side के बाल मुझे अब दो तरीके हैं vertically भी पकड़ सकते हो horizontal भी तो मैं यहाँ पे horizontally काट रहा हूँ दिखाने के लिए आपको कि आप दोनों तरीकों से बाल काट सकते हो दोनों easy है पर कोई ऐसा नहीं है कि हमें कितने बाल लंबे रखने है वो हमें decide करता है जो हमने one length काटा था उसके उपर decide करता है कि हमें कितने लंबे length रखनी है इन बालों की अभी उपर जाएंगे section जो है वो बड़े हो जाते है इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में divide करके one one inch का जो section है वो उपर लेते जाना है मुझे one inch का section निकाला one inch by three inch इधर भी ऐसे one inch by three inch का section निकालूँगा जहां मुझे section निकालना है वहां finger रख लेता हूँ मैं इस तरीके से और clip के उपर वाले बाल अलग कर देता हूँ तो easy हो जाता है section करना बाल आगया फिर से हमरे पास बहुत लंबे-लंबे ध्यान से दिखी का मैं ये बाल ऐसे जो होते हैं उसको save कर लेता हूँ ताकि बाद में इसको extension मनाके इस पर experiment कर सकूँ तो मेरे लिए भी easy हो जाता है कि ऐसे बालों में हम future में क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये color treated hair है इनमें keratin हो रखा है इनमें global color हो रखा है काफी ज़री चीज़े इसमें हो रखी हैं already और हमारा client जो है she don't want to do hair color तो उसको अभी natural look रखना है जो उसके natural white and black hair है salt and paper hair बोलते हैं वो रखने हैं तो इस तरीके से हमने फिर से box के रिया पकड़ा और काट दिया अब देख रहो मैं हर एक angle से camera इसलिए लेके आ रहा हूँ ताकि आपको every angle से पता चले हम कोन से बाल कैसे काट रहे है तो ध्यान से देखेगा अगर वीडियो पसंद आता है तो like जरूर कर दे इस वीडियो को और मेरे चैनल को अभी तक जिन लोगों ने subscribe नहीं किया है subscribe कर ले और ये वीडियो हो रहा हूँ काफी दिन हो गए थै अक्टिव नहीं था विजी था बहुत सारे काम थे यहां पर काम की वज़ा से लेके ये नो time नहीं मिल पा रहा था भाभी फिर से फिर से एक one inch का section लिया हमने हम लोग फिर से वीडियो शुरू करेंगे अलग अलग तरह की जो भी आपको वीडियो देखनी है आप मुझे मैसेज करें तो मैंने one inch का section लिया बाल गिले किये बाल जितने गिले होंगे उतने अच्छे कटेंगे ये ध्यान लखना हमेशा जब भी आप बाल काटो short haircut जितने बाल गिले होंगे उतने अच्छे कटेंगे ये जो मेरे पास कॉम है आप देख रहे हो जिसमें डोट डोट है ये कॉम है YS Park एक brand है इंडिया में नहीं मिलता है बहुत मुश्कल से मिलता है बहुत expensive भी है इसका एक कॉम जो है 30-40 dollar का है तो आप 80-82 से गुना कर सकते हो इसको multiply कर सकते हो कितने का होगा तो मैंने ऐसे 10-12 को मंगवाए कुछ मैंने अपने friends को gift किये अगर आप लोग interested हो ऐसे कॉम में तो भी मुझे message करके बता सकते हो क्योंकि ये original नहीं मिलते हैं इंडिया में बहुत मुश्किल से और आजकल तो Amazon पे सब काफी लोग बेच रहे हैं बड़ I don't know वो original है भी या नहीं तो यहां पे हम सारे बाल 90 degree पे काट के उपर जाते जा रहे हैं थोड़ा सा मैंने finger drop किया है ताकि उपर के बाल हम थोड़े से बड़े रखे और हलका सा उसको 60 degree पे काट रहा हूँ मैं उपर वाले बालों को ताकि उपर के बाल बड़े हों और ने पेरिया के बाल छोटे रहें तो इस हिसाब से हम एक अच्छा लुग दे पाएंगे उसी तरीके से मैं बाल पकड़ लेता हूँ अपनी पिंकी फिंगर के अंदर ताकि मैं उसको बाद में सेव कर लूँ और कुछ उस पे एक्सपेरिमेंट कर लूँ अभी उपर का लास सेक्शन मज़ा आता है इतने लंबे बाल काटने में पकड़ा और चॉप राइट जसी इस तरीके से पकड़के आप अब मैं सेक्शन बाई सेक्शन बालो को उसी तरीके से काट रहा हूँ हलका सा फिंगर जो है मैंने ड्रॉप किया हुआ 90 डिग्री पे नहीं काट रहा है अभी मैं अब देखीगा बाहर लेके आ रहा हूँ फिंगर उपर से बाहर लेके आ रहा हूँ तो इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि छोटे बाल जो है वो बोटम के छोटे रहेंगे टॉप के बड़े रहेंगे बाल देखिए इस तरीके से अभी हम आएंगे फ्रंट हेयर पे फ्रंट पे भी एक कैमरा लगा दिया मैंने आप लोगों के लिए काफी लोग बोलते है सर कैमराज का थोड़ा प्रॉबलम है तो मैं ट्राइ कर रहा हूँ कि आपको हर एक एंगल जो है वो दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे पकड़े बाल कट कर लिए मुझे ये लेंथ क्रियेट करना है ये लेवल ये हाफ ओफ दे इयर जो आपको अच्छा लगे और क्लाइंट से भी पूछ लेना कि उसको कौन सा लेंथ अच्छा लगता है मैं हाफ ओफ दे इयर रखता हूँ हमेशा और पीछे व बादवला टोप जो सेक्षन होगा वह हम थोड़ा सा फिंगर ड्रॉप करेंगे मतलब वह 60 तो 45 डिगरी पर हम काट सकते हैं ताकि टॉप के बाल बढ़े रहे हैं तो यहां फिर से मैंने इनको 90 डिगरी पर काटा फ्रंट हेर कट चुके हैं मैं देख रहा हूँ अभी वन इंच का एक और सेक्षन लेंगे हैं उसी तरीके से बाल सूखे हैं इनको गीले कर लें और उससे पहले काट लें जो एक्स्ट्रा हेर हैं तो मैं ऐसे काट देता हूँ कट करके रख लेता हूँ ताकि मुझे ज़्यादा बालों के साथ ये नो डील ना करना पड़े तो मैंने कॉम किया इस तरीके से अभी फिंगर थोड़ी देखिएगा मैं बाहर लेके आ रहा हूँ मैं 90 पे नहीं काट रहा हूँ अभी 45 पे लेके जा रहा हूँ उपर के बाल जो हैं फर्स सेक्शन के बाद मैं फिंगर थोड़ी 45 डिगरी पे लेके जाके काट रहा हूँ बालों को ताकि टॉप के बाल बड़े रहेंगे और इन्वर्टेड रहेंगे आपको एक प्रोपर लोक दे देगा अपने आप यह कट क्योंकि आपको इसमें ड्रायर करने की जूरत नहीं पड़ेगी फ्यूचर में क्लाइंट अगर करना चाहता है तो नहीं जूरत पड़ेगी और साथ में बहुत इजी टू मैंटेन हो जाएगा क्लाइंट के लिए इसलिए लोग शोट हे सेक्शन जो है थोड़े लंबे रख रहा हूं और देख रहा हूं चेक करता हूं हमेशा कि मुझे कितनी लेंथ रखनी है कहीं ज्यादा कार दी तो फिर वो हेकट का लुक चला जाता है तो इस तरीके से देखिएगा ध्यान से फिर से फिंगर ड्रॉप किया मैंने 45 डिग्र कि टॉप के बाल और बड़े हो जाएंगे सेक्शन बाइ सेक्शन ऐसे ही आप एक साइड का पार्ट कर दो लास्ट तक दिखिए ध्यान से तो मैं एक साइड के बाल जो है ओल्मोस्ट ओल्मोस्ट हमने काट काट दिया है 75 परसेंट हेकर हमारा हो चुका है अभी इस साइड क 25 परसेंट रहा गया दिखिएगा ध्यान से पीछे वाले समान पर ध्यान मत दीजिएगा महां पर कुछ लोरियल के स्पाप पड़े हुआ है यह मैंने वीडियो डाला था इंस्टाग्राम पर आपने देखा होगा कि मैंने सारे बाल काट दी है इस तरीके से तो इंस्टाग्राम जिन लोगों ने फॉलो नहीं किया है जाके मेरे इंस्टाग्राम को हेर सलूशन सर्च करेंगे हम टॉप पही आएंगे वैसे वहां पर क्योंकि एक ही है तो फिर से मैंने बाल पकड़े और यहां पर हाफ अफ अफ दे यर मुझे एक स्टेट लाइन क् आगे बढ़ने के लिए बालो को आगे काटने के लिए तो मैंने यहां पर कॉम किया यह कानवला पाट थोड़ा ट्रिकी होता है तो ध्यान से पगड़ने का गॉम करने का छोटे बाल देखने का 90 डिगरी पे कट कर देने का तो यह ध्यान रखना है मिशह जब भी आप बा कर रहा हूं, section जो है मेरा 1 inch by 2 inch length में रहता है, 2 inch लंबा होता है, 1 inch चोड़ा होता है, तो मैंने इस तरीके से again I hold the hair and cut on the 45 degree, तो मैंने थोड़ा चेक कर लेता हूं पीछे के बाल भी, कि कहीं कुछ गलती तो नहीं है, तो all good, अभी तक अभी आगया हमारे front के hair, उसी तरीके से, guideline आपके पास पीछे वाले बालों की आती जाती है, जब आप बाल कातना शुरू करते हो, यह last portion है, बट इसके बाद भी, अभी हम इसको even, जो है, merging करेंगे front hair की, आपको कैसे पता होगा, लगी दोनों साइड के बाल, you know, even है या नहीं है, तो उसको merge करना ज़रूरी है, यहाँ पर मैंने दो कैमरा आपको दे दी है, screen पर, दोनों साइड से आप देख सकते हो, front से भी और side से भी मैं कैसे cut कर रहा हूँ, I hope आपको यह वीडियो पसंद आए, फिर से मैंने front वाले hair पकड़े, कौम की अच्छे से, थोड़ा 45 डिग्री पे काट रहा हूँ, आप देख रहे हो, उपर वाले बाल बड़े हैं, फिर मैं dryer कर लेता हूँ, पूरे बालों को dryer करके अच्छे से, और इसको final shape जो है वो दे दूँगा, मैं dryer में ज्यादा time ली लेता हूँ, short hair में, सबसे पहले बालों को 80% dry कर लें, और इसको natural जो है, वो बालों को flow करने दे, जिस shape में वो जाना चाहते हैं, तो ये haircut अपने आप आ जाएगा, ये मेरे पास जो brush है, वो है Dyson का 9 layer बोलते हैं इसको, 9 row, 9 row बोलते हैं, 7 row भी आता है, 9 row भी आता है, ये wind brush है, और जो dryer है, वो मेरे पास है Dyson का, ये professional dryer है, regular भी मिलते हैं, दो तरह के dryer आते हैं इनके भी, जो routine में आपको घर पे use करने हैं, या, अब देखिए haircut जो है, almost almost finish है, ये मेरे पास 7 row है, जो मैं brush use कर रहा हूँ, Denman का, wind brush बोलते हैं इसको, 7 row and 9 row, द दोनों ही पसंद है, इसलिए मैं दोनों रखता हूँ, ध्यान से देखिएगा मैं बालो को कैसे in कर रहा हूँ, और इसके बाद अगर मुझे लगा कि मुझे चेक करना है, कहीं से बाल चोटे बड़े हैं, तो I'll check, और उसके बाद final look आपको मैं दिखा दूँगा, there's a final look, I hope आपको पसंद आया हो, वीडियो को इसी तरीके से लाइक कर दे, शेर कर दे, ये बिफोर आफ्टर वीडियो है, thank you so much, have a good day, enjoy!